नमस्कार दोस्तों मैं सिम्रन और आप देख रहे हैं The Fact Time एक बार फिर आपके सामने उन सारे कहानियों की सच्चाई जानने के लिए जो डेरा सच्चा सोदा के बारे में दिखाई गई थी हम खड़े हैं देरा सच्चा सोदा के बार हमारे साथ है कुछ महीलाएं जो लगातार आज भी देरा सच्चा सोदा से जुड़ी हुई है बात करते हैं उन से क्यूं आज भी उनको अपने गुरू पर इतना विश्वास है नमस्कार क्या नाम है आपका? नमस्कार कि यहां गलत होता है क्या कहोगे इस बारे में? हम सची कहेंगे करें हमारा गुरू सच्चा है और हम इसके साथ जुड़े रहेंगे सद्स आ को लिए ही हमारा गुरू पवित्रपा क्या जो जीतना कुछ भी मीडियामें इस जगा के बारे में दिखा या था कि सचमु जी हाँ पर वैसा सब होता था नहीं, गल्ट है, मीडिया बिका हुआ है हमारे बाप को अंदर कर रखा है इनोंने किसलिए? बिके हुए हैं सारे सारे बिके हैं हमें कुरोणा गुणा हजारा गुणा विश्वाश है पिता हमारे गल्ट नहीं है विद्ट है हम आते हैं बाप के घर आते हैं अपने के बाप पापेटी का रिष्टा इनोंने खड़ाब किया है ये भरेंगे नर का खरीदा इनोंने दर का खरीदा इनोंने सबने, मीडिया वालोंने भी आप ने गुछ ऐसा सुना तो क्या आपने कभी कुछ ऐसा सुना कि जो आपको लगा कि गलत कहा जा रहा था या गलत हो रहा था ये बिल्कुल गल्द कह रहे हैं आप लोग इतने इतने टाइम जा रहे हैं आपने का 30 साल आपको जुड़े हो गए किस तरह की कारे करने की प्रेयर ना गुरू जी दिया करते थे बहुत अच्छी देते हैं 133 कार्य हो रहे हैं यहां और कोई भी ऐसा गलत नहीं हो रहा है हम को अपने से खुद से भी जादा विश्वास है अमारे सत्कुरत इतना हमारे माँ बापने नहीं हमें बताया जितना उन्होंने बताया है इतना सुरक्षित मैसूस करते हैं यहां पर आप मेरी बेटी नाइंटीन फाइम में जहां पढ़ने लगी थी और दस सार यहां पढ़िया है कुछ भी ऐसा नहीं था मतलब आप लोग जैसा भी मीडिया में जो इस जगा के बारे में दिखाया गया था वो सब कुछ गलत था कुछ भी नहीं ऐसा है बहुत ज़्यादा ज़रूरत है बहुत मतलब हमको विश्वास है क्या उनकी समाज में नहीं होने से बाहर कोई फरक पड़ा है नशा बडा है नशे में डूब गए सब जिनके घर नरक थे वो सर्ग बने थे फिल्म दखाई पिताही ने फिल्म अपने लिए हमारे लिए बनाई फिल्म बनाई उसमें सारा कुछ दखाया उनने यह होनेवाला उनको सब कुछ पता था कि ये होने वाला है हमें तो नहीं पता हमें तो फिलम के लिए कठे कर रहे थे संगत को भी फिलम देखो MSD की फिलम देखो हमें तो अब समझ में आया है कि ये फिलम हमें क्यों दुखाई गई है क्यों किया गया है अब समझ में आता है सचा है सो क्रोणो सेंट हमें विश्वास अपने गुरु पर हम मर जाएंगे पर हमारा गुरु इतना विश्वास आज आपका आपके गुरु पर होना क्या वज़ा है इसके पीछे तो देखिए ये वो लोग हैं जो लगाता डेरा सचा सोदा से जुड़े हुए है इन्हों ने कहा कि इन्हों देरा सचा सोदा से जुड़े 30 साल से वी उपर का समय हो गया सोचिए ये लोग यहां पर 30 साल से लगातार आ रहे हैं और इन्हों ने कभी यहां पर कुछ ऐसा होता नहीं देखा जितना कुछ में मीडिया में दिखाया गया था इसी तरीके से हमारा चैनल आपको सच्छे रूबरू करवाता रहेगा जुड़े रहे दफेक्ट आई के साथ धुन्यवाद